बड़ी ख़बर सीधे दतिया से, जोहां सीम शिभरा सिंग चोहान दतिया पोहँचे है, सह परिवार माँ पितांभरा पीट के दर्शन करने के लिए पोहुचे जन समपर्क मंतरी दॉक्टर नरुत्तम मिश्रा ने उनका स्वागत किया है मा पितामरा पीट पहुँच कर मा बगुला मुखी देवी की पूजा अर्चना भी मुख्य मंत्री शिबरा सिंग चोहान के द्वारा की गई इस वक्ती बड़ी खबर सीधे दतिया से जहां मुख्यमंत्री शिवरास सीध चोहां सहः परिपार पितामरा पीठ दर्शन करने के लिए पहुँचे हैं वहां पहुचने पर जनसंपर्क मंत्री डॉक्टर नरुतम मिश्रा ने उनका स्वागत किया मा पितामरा पीठ पहुचकर मा पगला मुख्य देवी की पूजा अर्चना सीएम के द्वारा की गई है इस वक्ती बड़ी खबर सीधे दतिया से जहां सहः परिबार मुख्यमंत्री शिवरास सीध चोहां मा पितामरा के दर्शन करने के लिए दतिया पहुचे हैं जनसंपर्क मंत्री डॉक्टर नरुतम मिश्रा नियम का स्वागत किया है पितामरा पीठ पहुचकर मा पगला मुख्य देवी की पूजा अर्चना मुख्यमंत्री के द्वारा की गई है इस वक्ती बड़ी खबर सीधे दतिया से महां पितामरा पीठ की दर्शन करने के लिए मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहां सह परिवार दतिया पहुचे हैं और इस दोरान जनसंपर्क मंत्री डॉक्टर नरुत्तम मिश्वा के द्वारा सीएम उनुट के परिवार का स्वागत किया गया है वही पितांबरा पीट के दर्शन के पार बगला मुखी की भी पूजार्चना की गई है ज्यादा जानकारी के साथ हमारे संबादाता मनोज गुस्वामी फोन लाइन पर मौजूद है मनोज जारना चाहेंगे सीएम शिवरासिंग सेह परिवार दत्या पहुँचे हैं अब इसके बाद क्या कुछ कारिकरम है उनका कितापरा मंदर पहुँच चुके अपने परवार के साथ हैं बच्चे भी उनके साथ हैं पत्नी के साथ बच्चे भी हैं और अंदर बगला मुखी का जो गर्व रहे हैं वहां पूजार्चना उनकी अभी चल रही है और लगवा आदे घंटे तक गुजार्चना होगी और अपने मनो कामना मा बगला मुखी की सबग से लखेंगे उसके बाद पुया संपन नोगी पर सीधे हली पेट पहुंचकर रावत पुला के लिए वो रवाना होगी उनके साथ परगेस की जनसंपर्ग मंति दॉक्टर नर कारी देने के लिए तो इस वक्त की बड़ी खबर सीधे दर दिया से